नमस्ते दिपीका हां हम लोग आते हैं पहली तारिक को मुझे इस शहर का ऐसा एपॉंट किया जा रहा है डैट भी उसी दिन रिटायर हो रहे है कंग्रेट्स जो आदित हासल नहीं कर पाया वो तुमने हासल कर लिया अब तक मैंने अपने करियर के अलावा और कुछ भी नहीं सोचा लेकिन अब लाइफ में एक इंपोर्टेंट स्टेप लेने जा रहा हूं तुम अब भी आदी का इंतिजार कर लेंगा किसी को भुला देना इतना आसान नहीं होता यह मैं जानता हूं मैंने ही चाहूगा कि तुम पूरी जिंदगी उसका इंतिजार कर लेंगा अगर सुधरना होता है तो कम से कम वो कोशिश तो करता है लेकिन वो अपनी जिंदगी बत से बक्तर बनाता जा रहा है और अब तुम्हें अपनी जिंदगी का फैसला करना है लॉष्ञ और जो है बिए चालिहूट फ्रेंड्स हम एक दूसरी को अच्छी तरह जांते हैं सव तो भीकानी जिंदगी नियुक्राइब का इंदगी इस ज़िस्ट अप्षिन, और रिप्लाइ इमेडियतली, तुम्हारे पास तीस तारिक तक का टाइम है, अगर नो भी कहोगी, तो चलेगा, लेकिन जवाब सोच समझ कर देना हूँ आज काफी देर हो गई डैड, यस यस, इट वस न इंट्रस्टिंग केस, कम्प्यूटर पर आरंडी करने के बाद सारा केस समझ में आ गया, इस अ केस अ लाइको पोडियम, अ इंटेलेक्टल हिपोक्रेट, हमेशा सही दवाज से ही तुम्हारे ज़िस्ट पर आरंडी करने के आरंडी सही इलाज होता है, कुछ समझ में नहीं आया ना, वैसे भी इसब जानकर तुम क्या करोगी छोड़ो, रुक्ये, शट डाउन मत कीजे, मुझे भी काम करना है, ज्यादा देर मत बैठना, जल्दी से सो जाना, ओके, गुद नाइट, गुद नाइट, गुद मेरी विक्रम से मुलाकात हुई, वो एक के बाद एक सारी चीजें हासिल कर रहा है, जो मैं चाहती थी कि तुम करो, पहली तारीक को उसके पिताजी रिटायर होने वाले हैं, और उसी दिन वो S.I.E. का चार्ज लिने वाला है, आज उससे मिली तो, उसने वो बात कह दी जो म मैं तुम्हारे मुँझ से सुनना चाहती थी, इस अकेलेपन की घड़ी में विक्रम ने अपना हाथ मेरी तरफ बढ़ाया, मुझे संडे तक उसे जवाब देना है, उससे क्या कहूं, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, मैं नहीं जानती कि तुम इतने दिन कहां थे, मुझ से, दोस्तों से, अपने परिवार से दूर क्यूं रहे, मुझे एक किसी भी बातों का जवाब नहीं चाहिए, बस एक बार कह दो कि तुम मुझ से प्यार करते हो, फिर सिंदगी भर ही सही, मैं तुम्हारा इंतिजार करूँगे, आदी, आपने मेरा एडमिशन तुम्हारे स्कूल में कराया है, अब मैं भी वही पर पढ़ूँगा, वेरी गुट, मैं स्कूल इस वेरी गुट स्कूल, तुम आओगे तुम्हें अपने दोस्तों से मिलवाऊंगी तुम्हें, कौन से दोस्त है तुम्हारे, विक्रम है, कि मुफेंगे, है तुम्हेंगे बेस्ट, बेस्ट फ्रेंड, माइ बॉइफ्रेंड जलो उत्रो अरे लक्ष्मी इसका है अध्मेशन करवा कर अच्छा क्या दोनों साथ में ही आगे बढ़ेंगे आओ बैठो, मैं तुम्हे छोड़ देता हूँ जाओ अपनी क्लास में जाओगे न आंटी आप टेंशन मतलो, इसका ध्यान मैं रखूँगा तु तो बहुत बढ़ा हो गया बैठो लक्ष्मी अपना तुम्हारा नाम क्या है? मेरा नाम आदित्या है और मेरा नाम विक्रम शीनाय है विक्रम बुलाना मुझे बता तु चोर है ये पुलिस क्या? मैं पुलिस हूँ और तु? मैं भे पुलिस हूँ तो फिर एक काम करते हैं क्लास रूम तक रेस लगाते हैं अगर मैं जीत गया तो तू सलूट करेगा और अगर तू जीता तो मैं सलूट करूँगा ओके? तो रेड़ी वान तू थ्री गो! अरे जल्दी उटादी चल सलूट मार यू कन नेवर बीट मी आम स्मार्टा दन यू यू मंकी उसने क्या कहा तुम समझे नहीं ना? तुम उससे कभी नहीं जीत सकते वो तुमसे बहुत चालाख है उसने तुम्हें बंदर कहा आओ चलो मेरे जन अभे क्या कर रहा यार गाड़ी चले निनी आती क्या अरे खीक से चला यार अरे थोड़ा स्पीड बढ़ा ना यारे ए बोड़ी विड्लेर सुनाए कि तू इंस्पेक्टर बनने वाला है और इस एरिया का चार्ज भी तेरे अंडर होगा वैसे अपना आधी तो यह नहीं है और हम तिनों यह से जाने नहीं वाले और यह मत सोचना है कि इंस्पेक्टर बनने के बाद तू हमसे पुरानी दुष्मनी का बदला लेगा सोचना भी मात चल जा खष्ट मंदिर जा रहे हो हाँ कि हम दोनों ही एक ही चीज के बारे में सोच रहे हैं and that is life मम्मी पापा ने इसके बारे में कई बार मुझसे पूछा पर मैं ना बोलती रही और उसने कभी मेरे दिन की बात जानी ही नहीं अब मैं भी उसके इंतजार में और तड़पना नहीं चाहती हूं सब जानते हुए तुमने मुझे अपनी लाइफ में इन्वाइट किया इन्विटेशन एक्सेप्टिट जिन राह तेरी तो चलाया दिन अपने करीब में पाया तुमन साथ ना छटी मेरा बना रहन हम सफर तू मेरा अला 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 हुए आल्लाहू, आल्लाहू, आल्लाहू आल्लाहू, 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 हमकूछें!!! अज 않은 एसम्समषे उसरोडोन आखें। अहीं, आका Aleah, आजए, आजए, आटीपून!! हुआ है मा, मैं क्रिस्टी के घर जारी हो नोट्स लेने के लिए जल्दी आ जाओंगी शूती अभी तक नहीं वो किताब लेकि बैठी है काफी देर से टीवी में घुसी हुई थी तुम्हारी जीब के आवाज सुनते ही वो किताब लेकर बैठ गई मा तुम आ गई मैं चाय बनाती हूँ अरे आप रहने दीजिये मन लगा के पढ़ रही है यही बड़ा काम है रुको रुको तू अपनी पढ़ाई पे ध्यान दे देखती हूँ मैं आओ बैठो आदी आपको नहीं पता क्या आदी वापस आ गया है आज सुभा उसे देखा तुमने उसे देखा उसने क्या कहा और कहां है वो इस समय हां उसे देखा पर उससे बात नहीं कर पाई आटी मुझे लगा कि वो घर पर होगा इसलिए मिलने आई गर पर नहीं अला बहुत सालों पहले मुझसे एक भूल हो गई थी उसी की सजा दे रहा है मैं बात में आती हूं आटी मैं आटी कि नहीं का पुर आटाम पारा क्नाटी कि अच वा हूं उसा आटी अर्पार, अजय ये अ़? हे- हे! पासमा के लिए लाखों तारे है मगड़े मेरे आखों का सितारा एक है तू तो यू मेरे बागों का मेहत मेरे सांसों की जीन का सहारा एक है तू कि देरे हर सपने को तेरे हर ख्याल कर आजा चाम के वेरे बेटे बेत में सजा दू तेरी खसि के लिए तेरी खुशी के लिए आजाए के जादू में दिखा दू एक वच्छा सो रहा है आपको समझ में नहीं आता है आप सोने जा रहेंगे आप यहीं सोएगे अच्छी अरे हमा अरे बसको तुझे को सोलाता हूं तो यही सोचता हूं कोई नीन्द से ना तुझे को जगाए बात मेरी जाने बीना हार मेरा जाने बीना मेरे अपने ही रूट जाए तेरी हसी के लिए खुशी के लिए आजा एक जादू में दिखा दू जिसे रसते पे मैं चला हूं से रसते पे तुझको नहीं है कभी जाना काम कोई ऐसा नहीं करना कभी भी कहीं पड़ जाए सर को जुकाना तेरी हसी के लिए खुशी के लिए आजा एक जादू में दिखा दू पुल मेरे बागों का महक मेरे सांसों की जीन का सहारा एक है तू तेरे हर सपने को तेरे हर खयाल को आजा मेरे बेटे में सजादू मेरे पापा ने कल एक बहुत बड़े चोर पो पकड़ा और जैसे वो चोर दिवार से कुदा नेरे पापा उसके पीछे गया और हाथ पेर बाँनके उसे जीप में बिठा दिया और जील लेकर गया तेरे तो शिर्फ बापा ही पुलिस है मेरे तो मम्मी पापा दोनों पुलिस हैं तो क्या हो पुलिस हो कर भी तेरी आमा चोरों के पीछे नहीं भागती ना और तेरे पापा पुलिस है तो पुलिस यूनिफर्म क्यों नहीं पहनते पापा असले पूलस नहीं हो अईसा क्यों पूछ रहा तू तो फिर आप यूनिफॉर्म बेन के मेरे स्कूल में आईएगा ठीक है कल मैं तुछे लेने के लिए खुद आऊंगा है? वान तूठी ठी पून पाइएएगा तूठी पुट लेइए पाइएएएएएएएग पापा? पापा यह सब तुम्हारे फ्रेंड्स है यह मेरे पापा है पूलिस है यह विक्रम है इसके पापा भी पूलिस है अच्छा यह दीपिका है मेरी अच्छी फ्रेंड है अच्छा मैं तुम्हारे दोस्तों के एक अच्छा सा मैजिक दिखाओ तुम सब को फूल पसंद है ना तो पूलो की देवी तू आजा, फूलो की देवी तू आजा, फूलो की देवी तू आजा, फूल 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 की देवी पापा चलो बिट्टा आव ये लिजी बाहिसार अच्छा ठीक है बाहिसार तक्षू करक्षू करें! पकडो! परे च्छोर को पकडो! पकडो! कश कर पकड़ी से पांधर ने चलो इसे अंकल मुझे और अज वाली दीचिये ए आदी उधर देखना हो जल्दी चल जल्दी चल पापा चल बैट पापा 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 इसकी एक एक ट्रॉब अरे गंटे में दीते रहे ला सुबै तक इठीक हो जाएगा अबरानमाद पापा जो मत चुपो जाएगा जींगे का अचार घर में बनाएगा बड़ी मुश्किल से तेरी जमानत करवाई है और तुए कि भावी नहीं दे रहे मेरे बेटे के सामने मुझे खीच के ले गया कमीना कहीं का अगर चोर लोग इतना सोचने लग गए ना तो हम वकिलों का धन्दा पानी तो बंद हो जाएगा यार एक बात बता तू इतनी मेहनत करके अपने बेटे के लिए इतना कुछ कर रहा है ना तो उसके उजवल भविश्य के लिए कोई अच्छा सा प्लान बना और एक ही बड़ा हाथ मारके लाइफ में सेटल हो जाए बाद में कोई दंदा पानी शूरू कर लेना है हां देख मेरे भाई तुझे बचाने के लिए और मुफ्त किराय देने के लिए मैं जन्दगे बर साथ नहीं रहने वाला है मेरी बॉड़ी के तरह मेरा लेवर भी धीरे धीरे फूलता जा रहा है डॉक्टर ने काय मेरी गारेंटी खत्म हो गई है उसकी घूरती नजरे मेर अब पीछा नहीं छोड़ रही है कैसे उसके सामने खडा रहा हूं मैं ऐसे खडा रहे हैं बात करते हैं है कि अ है कि अ कि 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 अधिक मामिक अपको बोनों के यहां से चले जाएं और जेन से डर लग रहा है कि अधिक मेरी बस कुछ मत कहिए मैं तो बहुत पहले ही जान गई थी कि मेरे साथ धोका हुआ है अकर मैं पहले ही छोड़ देती तो बच्चों को जवाब देना होता ना जाते हुए भी उन्हें बताना पड़ता कि उनका बाप चोर है पर आप बच्चे जान गए है अब मुझे आपके ज़रूरत नहीं है और नहीं इन बच्चों को है चले जाहिए चोरी करो डाकर टालो जोजी में आदाए करो पर हमारा पीजा छोड़ दो झालो आओ लक्षमी तुम जल्दी से अपने घर जाओ मैं भी आ रही हूं कुछ बात है क्यों मैडम कल तुम्हारा तुम्हारे पती के साथ जगरा हुआ था ना अब क्या कहूं मैडम मैं तो तंग आ चुकी हूं कल उने घर से निकाल दिया नती किनारे ब्रिज के नीचे एक बॉड आदी अब इदर पहले जासा नहीं है नएने ओपोर्चुनिटीज है गोल्डन ओपोर्चुनिटीज है यार यह संतों के चुला उतार दे थोड़ा फ्रेश हो जा हँर होने के लिए पीना जरूरी है तेरे आने से जान जाना गई है अब देखना है इस शेर पर अपना ही राज होगा हाँ हुआ कर दो कर दो हुआ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो速 बाद कर दो बाद कर दो कर दो दी पी का में नंस जल्दी से इसका ना मिटा दे यहां से फिर देखना भगता हुआ आएगा देखते ही जल जाएगा विक्रप्ट मज़ा आया ना विक्रण को देखते हैं तो खाना क्यों नहीं खा रहा है मुझे नहीं खाना ले तूभी एखा आदी अजय बाबा वो फैमिली डॉक्टर है अरे फिकर मत कर किसी को पता भी नहीं चलेगा मेरे पास एक सॉलिड प्लान है क्या प्लान है बहुत सॉलिड प्लान है अजय को सॉलिड इंदो किसी को चापि पना हाऌ आप तो ब्याद कैसी है अब ठीक है पर ये ठीक से पढ़ता नहीं है डॉक्टर क्लास से भाग कर बिगड़े हुए बच्चों के साथ घूमता रहता है इतना मारते हूं फिर भी नहीं सुधाता अधी मा ये क्या कह रही है ये स्कूल सी कब छूटता है चार बचे डॉक्टर इसे रोज साढ़े चार बची यहां छोड़गी है पेरी हेल्प करेगा और गुरी संगत से दूर भी रहेगा इसे पॉकेट बनी की भी जरुरत होगी ना वो मैं दे दूगा बहुत बहुत शुक है क्यों है ना अधी क्या है क्या है क्या है क्या है क्या हूं आटी मैं ठीक हूं बेटा कि इतना अच्छा लड़का है भगवानी से हमेशा खुशा रखे अरे क्या हुआ अच्छा सुना अपने मेरा बच्चा पास हो गया इस डिस्टिंशन अच्छा सुना आपने मेरा बच्चा पास हो गया विच्टिंशन शाबाश मेरी बच्ची यह ले बिटा तेरे लिए मैंने मिठाई बनाई है मामो जै श्री क्रिष्णा ठीक है ठीक है ठीक है गल्र प्राइट झाल मेरा आते sanctuary अज़िस्या ख़िएजन उस्ति चाह राई पो बता पनो पपयां भपने दो कप लूञ हुष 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 टiają टको इंड कर लिए ढ leaned हुष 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 एक दिवाना, एक है पागल, नाम है जिसका, विक्रमादित्यम, विक्रमादित्यम, एक को देखो बेपरवाग है, नगी किसी की बेपरवाग है, दूजे को करना है अपने टाइम पे जारा का, विक्रमादित्यम, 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 बादाम चारी है पांच दिया करो मा, ओ, सो सॉरी, ओके, खुश, अगली बार याद रखना, आए, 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 भी बाहर जाओ, कुछ भी खाओ, इसका तो यही है बंडा, इसको देखो, टाइम पे अपना, काम करेगे बंडा, सिंदगी जीने कधं, दोनों के अलग अंदाज, जाद हो जिस चीज की, उसकी खातिर चलो, गेरा पेरी, इसी ही है, सोच, इसकी यही है, इसकी पागल पंती, विक्रमादित्यम, विक्रमादित्यम, एक को देखो, बेपरवाग, नहीं किसे की बेपरवाग, तुझे को करना है, अपने ताइम पे सारा काम, विक्रमादित्यम, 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 करी आफ और बने जबntyवानकी Dé ईक है एक प्तुरा का जबधेला है कर अ sort 國ाका watching रosed! कर दो कर motion येलो येहां पर गुड़ी जुडे इमानोना मानों यारो Mac विक्रमाधियम विक्रमाधियम लिए्टिवानेट दिवानेठ राकल नामेचिका विक्रमाधियम विक्रमाधियम अइ northern aar हुषकाप का नियुदि है वाँ पागल नाम जितका करना घा अपने टाइम पे साराल काम विक्रमा अधियम संख्राइद! येख येख वो! येका! बोगा! और लगाद वादी वादा है की? वो, यहाँ! वो! वरन जरॉपी के लिए मैं चैलेंजर टीम के कप्तान आदिछ वोमच को गुदाना चाहोगा! वोग रहाँ, थैंक यू सर्षु! अबने जेता टीम के कप्तान बिक्रम को बीनर जरॉपी को प्तार करने के लिए बज पड़ाना चाहोगा! यह! तुम्हारे लिए यहार तो नहीं नहीं है तो पेर अनी नाराज़की क्यों हटो मेरे रास्ते से गिरिगट कहीं की तुम्हारी नाराज़की की वजह मैं समझ गई क्या समझ गई विक्रम ने मुझे हग किया इसे लिए ना तुम जाकर किसी को भी हग करो मुझे उससे क्या अच्छली मुझे गले लगना पसंद नहीं है लेकिन जो फ्रेंड अपनी महनत और काबलियत के दम पर जिंदगी में कुछ हासिल करता है उससे सिर्फ हग नहीं मैं उसे किस करना भी पसंद करोंगी ओ तो ये बात है और उसने कभी इस बात का फाइदा उठा लिया ना तो हे बगवान इस तरह रो रोकर मेरे पास मता ना ये वह तुम्हारी तरह छे चोरा नहीं है ये इस वीजन्टलमेल ये रोग प्रेंड खेंड ना तो फिर मैं कौन हो ये वह और मैं ये वर्स्ट फ्रेंड चलो फ्रेंड तो हुना तो पिर मुझे भी अग करो चलो नाराज की दूर करती हूं आदी आदी छोड़ो मुझे देख रहे हैं आदी छोड़ो पीव आदी छोड़ो आदी आदी विक्रंग जाने दो आजा आदी विक्रंग विक्रंग आदी रुख जाओ आदी हुआ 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 है हुआ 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 है कि उष walks हुआ हुआ आदि हुआ हुआ है अधी नहीं हां जो ते ऐदे फ़से अधी और अधी आधी ऑदी अधी अधी कर भार अधी तो अधी उत और अधी के अधी अधी , रोगाइव आपान लोडने पिरे जि만 पिर मुडने दो अलेट आप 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 traffic आ आप सालों पहले मैं तेरे बाप को घसीटते वेज जेल लेक्या था तेरे कभी मेरे बेटे को हाथ लगाया ना तो तेरा भी हाल तेरे बाप के जैसा करूँगा समझा कमी ने करहा हुषियोigorता हुषियो अ बाप की दुश्मनी उसके बेटे के साथ क्यों निकल रहे हो, उसके बेटे को मत घसिटो, इसमें शेना साब, ये तो मामुली लडाई है, यार वकील, किस ने कहा तुझे, कि ये सिर्फ मामुली लडाई का मामला है, हाँ, दिन दहाडे बीच रास्ते पर एक लड़की के साथ जबरदस्ती करने की कोशिश की गई, ये गंभीर केस है, उससे तो मैं सबक सिखाऊँगा, ये, डॉन्ट डू दिस, ऐसा कुछ नहीं हुआ है, देख वकील, उसके डिफेंस में तुझे जो करना है, कर, और मुझे जो करना है, वो मैं करूँगा, चलता हूँ, सर, जब किसी न उसके खिलाफ कंप्लेंड नहीं के, तो केस किसलिए बना रहे हैं, सर, तुम अपने काम पर ध्यान दो, किसने कहा उसके खिलाफ कंप्लेंड नहीं है, डर्ज हो चुकी है, मैं आई कम इन डॉक्टर, सब ठीक चल रहा है ना, सब ठीक है, आप कैसे हो, आप बिजी तो नहीं है न, मैं डिस्टर्ब कर रहा हूं क्या, नहीं, नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, पर ऐसे कोई सीरियस बात तो नहीं है न, शिनोय सर, सीरियस मतलब थोड़ा सीरियस ही है, कल जो हुआ, वहां आप भी मौजूद थे, आपको तो सब पता ही है, अगर उस सब्सक्राइटी फॉर्मल कंप्लेंट भी देगी तो केस काफी स्ट्रॉंग हो जाएगा, पुलिस डिपार्टमेंट इतना रस्पांसिबल होगा ये मैंने सोचा नहीं था, ठीक है, एक बार अपनी बेटी से बात करके देखता हूं, मेरे हिसाब से इसे हम बड़े ही सुल् डॉक्टर राम नाथ, लेजी आगे, आपको जो भी पूछा आप खोदी पूछ लीजी, तुम ठीक तो होना बिटी, वैसे मैं समझ सकता हूं कि इस वक्त तुमारे दिल पर क्या बीद रही होगी, इस हालात में कुछ भी पूछना सही तो नहीं होगा, पर इंसाफ तो होना मैं चाहिए ना, मैं चाहता हूं कि तुम आदी के खिलाफ एक फॉर्मल कंप्लेंड देही दो, कंप्लेंड, किस बात की कंप्लेंड, मेरी कोई कंप्लेंड नहीं है, विक्रम और आदी, दोनों ही मेरे चाइल्डूट फ्रेंड्स हैं, ये तो आपको पता ही है ना, अगर हम अगर ऐसी बात है तो विक्रम को भी सजा मिलनी चाहिए, उसी ने तो ओबर्याक्ट किया और आदी पर हाथ उठाया, अब, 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 अब सॉरी, सॉरी, चाहे पीगर जाहिए न, तुम्हें खुछ से में जवाब नहीं देना चाहिए, मैं फ्रस्टेशन में हूँ, सॉरी, मुझसे मत करो, जा उन से माफित, है, हाहाँ, मा अब मेरे करीर का ये फिर्स्ट टेप है, हाहा, हाह? मैं डॉक्टर साफ से मिलने गया था पबाबा पी एसी अप्लिकेशन भागवान तुझे काम्याबीदे है क्या हुआ आप कुछ परेशान लग रहे हैं मैं दीपिका से मिलने गया था आदी के खिलाफ एक फॉर्मल कंप्लेंट के लिए हैं पर वो कहने लगी कि ओवार रियक्ट करने के लिए विक्रम को सजा मिलने चाहिए अच्छी प्रेमिका है प्रेमिका नहीं पापा शीज मैं बेस्ट फ्रेंड और सिर्फ वही नहीं आदित्य भी जहां तक लड़ाई का सवाल है वो तो हम बच्पन से करते आ रहे हैं और शायद कल की तरह हमारे बी होने की वज़ा भी यही हूँ पापा पापा कल जो हूँ अब मुझे उसकी चिंता नहीं है कल ऐसा है सिलेक्शन के लिए मैं अप्लिकेशन दे रहा हूँ फिलहाल उसी के बारे में सोच रहा हूँ आदी के मैटर को बढ़ा कर मुझे डिस्ट्रैक मत कीजी प्लीज ठीक है क्रेटा क्या चल रहा है क्या दिया उस आदमी ने ड्रग्स चाह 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 ना कभी किया है और ना कभी करूँगा मैं एक निहायती शरेफ इंसान हो तुम तो ये बाद जानती हो ये तो रिजो बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा चापी हुई ओरीजिनल करंसी दुश्मन इन्हें काला धन याने ब्लैक मनी कहते है जरूरत पढ़ने पर पैसे मांगने के लिए तुम लोगों की तरह मेरा कोई बाप नहीं है तो आइब टूरीज माइसर्फ वैसे उस बॉड़ी बिल्डर की बाइक पर घूमने में मज़ा तो आ रहा होगा ना दोनों रास्ते से बटके भी होंगी हम दोनों अपने रास्ते से बटके नहीं है वो एसा ही सिलेक्श करीं कि यादे बच्पन में शिनौय अंकल तुम्हारे पिता को गसीड़ते हुए ले गए ते वह नजारा तुम्हें तो यादि होगा ना वहीं दुबारा होगा अब अपकी बार विक्रम तुम्हें गसीड़ते हुए इस रास्ते से ले जाएगा और एक बेटा वही नजारा अपनी माँ को दिखाने वाला है कि अधायादी मैं तुस्ते बहुत सी उम्मी ने लगाई बैटा था सोचा था तु अपने बाप से भी पड़ा खग निकलेगा और फिर डॉन बनकर इस शहर पर अपना सामराजा खड़ा करके राज करेगा तेरी उम्र में मैं बहुत कंफ्यूज हुआ करता था कि लाइफ में अखिर बनू दो क्या बनू पढ़ा है हार एक प्रोफेशन में चोरी तो होती है अब डॉक्टरों को लेले सबसे बड़े लुटेरी तो वही है और ये इंजिनेर भी मिलावट करके बड़ी बड़ी इमारते खड़ी कर देते हैं इस तरह अपने अपने प्रोफेशन में चोरी करने से कोई चोर नहीं कहला था बड़ी आदी कहां आदी अब क्या कन्फिजन हो ने तुझे मैं चोर बनू या पुलिष यही ना अरे मैं तो केता हूं तुपुलिष बनकर चोरी कर ना के हुँ मैंने भी तो कई अधालतों में जूट को सच साबित किया और सच को जूट साबुत किया और वकील बन गया तू भी फ्राड पुलिस बन जा जिस कि अ हैया ऑू डट आतन כो सच के लिएफशन के बने फम फम फ्र तंड को कि बजसे चरुएर्ण साबू थ olacak कि बनाओों अरियो कि चुझी थाल थाल… जहां एक पुलिस वाले की भरते के लिए करेब चार सो लड़कों पर काम किया जाता था वहीं आज उस भरती के लिए हम आर सो लड़कों पर दिन रात काम करते हैं जहां पुलिस वाले जान की बाजी लगाते हैं और अपना सुक्षयन गवा के सब के लिए काम करते हैं उन्ही पुलिस वालों के खिलाब कुछ सरकारी लोग अपने पद का नाजाइस फायदा उठाके उन्हें पत्नाम करते हैं आप बस यह सब समाल लीजिए बाकी मैं देख लूगा ठीक है सर चलता हूं सर हाँ जाइए फिक्रबत कीजिए अरे तुम यहाँ पर थाने में गया था तो पता चला यहाँ पर हैं क्या बात है फिर कोई लफड़ा किया क्या तो फिर ऐसा है सेलेक्शन के लिए अपलाई किया हम उसके बाद फिजिकल फिटनेस टेस्ट फिर फिजिकल एफिशेंसी टेस्ट फिर इंटरव्यू होगा और फिर ट्रेनिंग हम आरेक स्टेज में बहुत टफ कॉम्पेटिशन होगा घर पे मां की डाट काने से तो अच्छा ही है कि मैं इसमें हाथ पैर मरूं तुम्हें ड तुम्हारी इल्लीगल साइट बिसस्स के बारे में तुम्हें कैलगता मैं नहीं जानता और सिर्मुझे ही नहीं शिनौई सर को भी इस बात की पूरी भनक लग चुकी है सुदर जाओ वरना पश्ता होगे पहले से वह तुमसे नफरत करते हैं ऐसे में अगर उन्हीं पता चला कि तुम भी ऐसा ही बनने जा रहे हो तो तुम्हारी खैर नहीं है थोड़ा बचके रहना हां मुझे पदा है एप्लिकेशन देते ही मैंने सारे इलीगल काम छोड़ दी है वो लोग वैसे भी मेरा कुछ अगर फिर भी उनने कुछ उंगली की ना तो मैं उन्हें नहीं छोड़ूगा उनके काले धंदों के कुछ राज मैं तो जानता हो ना मुझे को कुछलना आता है अगर तो अगर तो अपने सारे धंदे बंद कर देगा तो पॉकेट मैंने कहां से आएगी मा से लेगा क्या च आप तो सीरियस होगे काउनसा कॉंट्रेक्ट फिलाल पुलिस टेशन को पेंट करने का कॉंट्रेक्ट मेरे पास है तो लगता है मुझे इंस्पेक्टर ने पेंटर बनाओगे ड़न तुमारा भी नाम दुनिया याद करेगी तेरी तिली तो फूर हो गई पुलिस टेशन की दीवारों की सफाई करने का कोई मतलब नहीं है यहां के लोगों की सफाई ज्यादा जरूरी है हां लेकिन पहले अपने आपको तो साफ कर लो वैसे पुलिस स्टेशन में पुलिस को सिगरेट पिना अलावडे क्या है अरे अरे पहें क्यों रहे है है ही मेरे तपनों की दानी कादा आए जी तू हरुत नाय मंगतानिंगा हुआ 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 यह सिस्टम बढ़ाई बोरिंग है उसा सिस्टम यह सेलिवड मारने का सिस्टम क्या है अरे यह तो अंग्रेजों की अमानत है जो इस देश में छोड़ गया है अब जब देश आजाद हो चुका है तो यह सब किस लिए तू पागाल है क्या गुलामी और डिसिप्लीन के बिच फर्क पता है बात करता है हमारे भारतिय समविधान की अनुसार सबको समान अधिकार दिया गया है और आप इस बिएवियर को डिसिप्लीन कह रहे हो जो एक साथ मिल जूल कर काम करते उन्हें सहकरमी कहते है उपर वाले की नजर में तो सब लोग एखी है कोलोनियलिजम और कास्टिजम जैसी चीज़ें आपके इसी डिसिप्लीन की देन है, जिसे कहते हैं सलियूट, आदा बर्स है, अब एक पेंटर इस देश में करांती लाएगा, अपना काम कर और निकल याँ से, वैसे भी इस देश में बहुत सी चीजें बदली है, हमारे विचार, रिती रिवास, घ्रहन से, तुमारी सोच के आपके बेटे को आपने जो बाइक गिफ्ट की है ना, उसके टिलेवरी मैं नहीं की थे, एक लड़का बाइक छोड़के गया है, और ये आपको देने के लिए का है, बाइक कहां से आई, किसने दी है आपको, और उसके बदले आपको, मैं आपने उनके क्या-क्या काम किये हैं, मुझे सब पता है, दूद का दूला कोई नहीं होता, आपके बेटे को आपने जो बाइक गिफ्ट की है ना, वो रिश्वत में मिली है ये उसे पता चला तो, बहुत सौगड जटका लगेगा उसको, जस तरह मेरा बाप एक चोर है मैं ये जानने के बात, मुझे जैसा चटका लगा था, अगर आप चाहते हैं, किया आपका शिनौए नाम हमेशा रोशन रही है, तो ज्यादा आजमान में उठेंगी कोशिच मत कीजिए, हलो, अरे ये कौन है, कोई modern भूत है क्या, सोचा थोड़ा अपने आपको बदल कर देख लूँ, and it's really cool, वैसे कहां चाहरी हूँ, मॉल में कुछ बुक्स लेने चाहरी हूँ, और तो, फिलाल तो मैं कैलिफोर्निया के समंदर के रास्ते से होकर आया हूँ, और अब सोच रह कर दो चाहरी हूँ, चलोगी, रहने दो, मन नहीं कर रहा, क्यों मन नहीं कर रहा है, वो क्या है कि तुम्हारी इस फटवटी पर चलना ठीक नहीं रहेगा, मतलब, कुछ खास मतलब तो नहीं है, पर तुम्हारी आदत है न, थोड़ा ऐसे बैठो, थोड़ा वैसे बैठो, अंग से अंग मिलाने का चांस तो तुम बिल्कुल छोडती ही नहीं हो, इसी लिए, वेरी सॉरी, अब, अगर रोड़ पर गढ़े ज्यादा है, तो इसमें मेरा गया कसूर है, वैसे उस बॉड़ी बिल्डर की बैठती हो तो बहुत ही कमफरटेबल लगती हो, हाँ, यही है बिकज ही जानती हो, आज कल बॉड़ी बिल्डिंग आउट्डेटेड हो चुकी है, आज के लड़किया तो जीरो साइस बले लड़कों के पीछे पढ़ती है, तुम भी तो जानती हो, जब मैं तुम जैसी लड़कियों को उन भद्दे बॉड़ी बिल्डर के साथ देखता आज पनने की चाह में बेंड, बाजा, नाच, गाना करके एक एपलिकेशन पोस्ट किया था ना, हाँ, अगर इस चीज में तुम काम्याब हो गए, तो सोचूँगी, ओके, चलो मान लो कि मैंने अपना गोल अचीव कर लिया, तब तुम क्या करोगी, अब सिर्फ इतरादी या जवाब भी दोगी, वाट विल यू डू, विल यू मैरी मी, पहले पुलीस यूनिफॉर्म पहन कर मेरे सामने आना, फिर उसके बाद मैं तुम्हारी इस पटपटी पर बैठूंगी, और फिर लहराते हुए हम दुबई से लेकर कालिफोर्निया तक सेर करेंगे, इससे थिए गाद कालिवार मर्ने का या चलकुण। जलकुण। फिर ना, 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 भूटने कालिए? कुल अन्टीन सेल्याओ टेट पीट, एक पीड़कित नाचीनल देपल. पिन रियरी। आपारी। कि ऑन्टा मेरा चैक सुनो मा से कहना हाँ दो स्पून होरलिक्स अच्छे से बदाम डाल कर ला बाख और और अघग वाइट नो यॉप अभी लाते हुम अदर अभी लाती हुम मा सहाब को होरलिक्स और एगवाइट चाहिए होरलिक्स हां वीटिंगा जहर पिला रही है हां चुपचाप पीले हारलिक्स is the secret of my energy यह मसल आउट ओफेशन नहीं लगता इसे फिटनेस कहते हैं वैसे इस मसल ले अच्छा अच्छा को मसला है वैसे पुलीस बनने के लिए सिर्फ फिटनेस की नहीं दिमाग की भी ज़रूरत होती है इसलिए दिमाग की भी एक्सराइज शुरू करते हैं यह लो जन्रल जाए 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 अपना काम गरो है वह पड़ी थी दोस्चा थैंक यूँँ आप किता भी केड़ा बन गया यार चलना अच्छे फिल्म है यार चलो जाओ यहां से चल चल जाओ यहां से चल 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 आद ऑड़ा बन तो पड़ा पड़ी तो रहा हूं हाँ क्या हुआ विक्रम को चिकिन पॉक्स हुआ है वो एक्जाम नहीं दे रहा है मेरे रास्ते का काटा अखिर दूर हो ही गया भाउच ज्यादा फुदक रहा था और लेक्स जेम बादाम पिस्ता और पता नहीं क्या क्या नॉटन किया कर रहा था एक जटके में जीरा आस्मान से जमीन पर आगया अब मसा होएगा खाली गोल करने से जीत हासल नहीं होती इस तरह कोई ताली नहीं बजाएगा विक्रम उसे चिकन फॉक्स होए तुमें भी हो जाएगा अटी आप उसका हॉल टिकेट लाइए और मुझे कुछ नहीं होगा अधी तु जा यहां से ए चलोट अधी तू भी इंफेक्टेट हो जाएगा अधे इंफेक्टेट तेरे जैसे डर्पोग लोगी होते हैं फिलहा अधी यहले और भगवान का नाम लेकर एक्जाम देते हैं सबज़ किया ना अधी तुझे नीचे उतार एक्जाम तो कई सारे दे रहे हैं लेकिन एक तू ही मेरे टकर का है यहले एक्टेटेट एक्टेट ना यह वाँ वाँ एक्टेट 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 हैं ताद आद एक्टेट सकता है यह मैं गलाव खुल जाएंगे सारी नाहे तुम्हारे भी महनत बुलाएंगे रग लुकना नहीं है आप तो ठकना नहीं है बढ़ते ही रहना कदम जो है उमीदे तुम से मुझ को यकी है तुम पे पूरे करोगे सारे अर्मा तुम तेरी खुश की खातिर तेरी हज़ी की खातिर सब कुछ हो मेरी पहचान तुम आसमा तक जाना मन्जिल को है पाना मेरे दिल तुम सुने बढ़ते चले आगे सारी घद से आगे बढ़ना है आगे सारे जहां से आगे अब है मन्जिल पाना जीवन में जुखलाना रुखना नहीं है अब आगे है बढ़ना करते चले कि आगे सा कि जुखसी आलाय के आगे करते अदे मेरे आगे भी मकना नहीं करते एगे मेरे इस नहीं आ नहीं है नहीं है flash कुछu मन एगे जैए के यह एह एए हएँ अभवी नोटो आ सकतर ऐस मैं तेरा नाम उसते पांच छे नंबर से पीछे था, इतनी सी बात के लिए इतना परिशान होने के ज़रूरत नहीं, तुझे चिक इन पॉक्स हुआ था ना, इसलिए मार्क्स कम होगे, मैंने ये रिजल्ट एक्सपेक्टी नहीं किया था, और मा, आधी के रैंक से भी मुझे कोई प्रॉब्लम न पापा, ही इस सच अ ब्रिलियंड गाय, कभी उसे अंडर एस्टिमेट मत कीजिएगा, उसका पाप भी बहुत बिलियंड था, शातिर दिमागवाना, और वैसे भी फाइनल लीस्ट इंटर्व्यू के बीस मार्क्स पर ही तै होगी न, और मुझे नहीं लगता कि तुम्हें करने चाहिए, इंटर्व्यू में बहुत सी चीजे हो सकती है, नीचे वाले उपर आ सकते हैं, उपर वाले नीचे और हो सकता है, लिस्ट में उनका नाम ही ना हो, छे, नार्कोटिक्स में जॉज नाम का एक आदमी है, तुम्हारे पास उसका नंबर है, नहीं सर, शायद अली गया था कि आपको भी पता नहीं है, अब सर, आपको लगता है कि आदी कभी ऐसी हरकत कर सकता है, लगता तो नहीं था, पर ऐसी गंदी हरकत करके उसने यकीन दिला दिया, अब देखो न, रंगे हाथों इस माल के साथ पकड़े जाने के बावजूद, वो मानने के जबकि उसके खलाफ सारे सबूत आईने की तरह साफ है, इसलिए आप क्रिप्या करके उसकी वकालत करना बंद कीजिए वैसे, एक और बात है, अगर मैंने एविडेंस यहां रखा और रात को किसी के मन में आदे के लिए दया के गंगा बहने लगे, तो कल को नार्कोटिक्स वालों को देने के लिए, मेरे पास ठेंगा भी नहीं बचेगा, सरी का सर, एविडेंस यहां नहीं रखना ही सेफ है, सर, मैं बेका सूरू हूँ, सर, डॉंट डू दिस, अच्छा सुनो, इसे जो भी खाने के लिए चाहिए दे देना, वरना कंप्लेंट करने के लिए यह ज़रा भी नहीं चुके, ठीक है, सर, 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 प्लीज, सर, यह किसी की सालिश है, मेरा बेटा ऐसा काम नहीं कर सकता, प्लीज, उसे छोड़ दीजी, अब तुम्हें तो पता ही यह लक्ष्मी, नार्कोटिक्स के केस में दखल देने की पावर हमें नहीं है, लेकिन सर, अगर उस पर केस हो गया, तो उसका फ्यूचर बरबाद हो ज उसमें तुम्हारे गुन नहीं है, उसमें सारे गुन अपने बाद के है, तुम लाग कोशिश कर लो, लेकिन वह पुलीस वाला नहीं बनेगा सर, कल मैं उनसे बात करके रहता हूँ, अभी तुम घाचाए, चले तुम लोगों को पहले ही कहा था मैंने कि स्कूटर मुझे दे दो, खामा खाब बिचारे को तुम लोगों ने फसा दिया, उसमें माल है, तुम्हें बताना चाहिए था न? अरे लेकिन उसे पताना चले, इसलिए मैंने तुम लोगों को नहीं पता है, अब हम क्या करेंगे, यह शेनाय पुरानी दुश्मनी का बदला निकाल रहा है और कुछ नहीं, लेकिन अब हम क्या करें यार, अब बस एक ही रस्ता है, सीधा शेनाय के घर चलते हैं, माल नार् विल को ऑ not कि cookiesण़ को कि और, मैं ग्योओा को किण़ कषी खंब कि कि ऻिक usar आफेन आफेना थको हम अच्छा है कहां है वो सर बाहर बैठे हैं बुलाओ ओके सर ने आपको अंदर बुलाया है हां सर प्लीज सिट थेंक यू किसी ने मजाग किया है इस लेक्टोस पाउडर ओम्यो मेडिसिन्स बनाने के लिए इस पाउडर का इस्तमाल किया जाता है अच्छा है कि उस एक्यूस को कोर्ट में पेश करने से पहले आपमें इसे टेस्ट करवाने का एक अच्छा डिसिशन लिया वरना मीडिया के सामने क्या हुआ है किया हुआ सर शंभू तुम मुझे घर छोड़ दो ठीक है और हां मेरी इजाज़त के बगार उस लड़के को रिहामत करना है ठीक है सर तुम यहीं इंतिजार करो ठीक है क्या हुआ सर आपने अर्जेंट बुलाया कल मैं तुम्हारे साथ रूडली पेशाया सौरी कोई नहीं और वैसे भी कोई डिसिजन लेने में मैं हमेशा लेट रहता हूँ तो सर नार्कोटिक्स वालों से बात हुई लक्षमी तुम्हें बता ही है ये केस कितना सीरीज है डिसिजन लेना बहुत ही मुश्किल था और सिर्फ तुम्हारे लिए मुझे ये करना पड़ा मैंने अपनी पूरी जिन्दगी में कभी ऐसा घलत काम नहीं किया था पर अब करना पड़ा नार्कोटिक्स के पास भेजने से पहले मैंने वो सुबूत बदल दिया था अब वो सेफ है अब उस पर कोई केस नहीं होगा मैंने ये सिर्फ तुम्हारे कहने पर किया है और इसके बदले में मैं तुमसे कुछ चाहता हूँ बोलिये सर उसके इस क्राइम से माना कि डिपार्टमेंट बेख़बर है पर क्राइम तो क्राइम ही है और इसलिए मैं यह नहीं चाहता हूं कि वो पुलिस में भर्ती हो लेकिन सर यहां तक पहुचने के लिए उसने जी जान लगा कर मेहनद की है और मैं भी उसे पुलिस की भर्ती में देखना चाहती हूं सर लक्ष्मी तुम इस डिपार्टमेंट के काईदे कानून अच्छी तरह जानती हूं मैं कोशिश करूँगा कि कोई उसके खलाफ तहकेगा कभी न करें क्योंकि मीनिमम दस साल के लिए तो वो अंदर जाएगा ही साथ में मुझे भी अपनी नौकरी से हाथ दोना पड़ेगा लक्ष्मी एक बात और सुन लो हमारी ये बातें ये हम दोनों के अलावा किसी तीसरे तक नहीं पहुचने चाहिए मुझे क्या करना होगा बताता हूं तुम्हारी स्कूटर में जो ड्रग्स मिला वो लैक्टोस पाउडर में कैसे बदला पता है अरे काई का ड्रग्स वो सकता है के मैंने कभी क्लिनिक के लिए पाउडर लिया हो और वैसे स्कूटर में छोड़ दिया हो यह एक छोटी सी चीज के लिए कितना बड़ा ट्रामा हो गया, थैंक गड़ बच गया ब्लडी फूल, इट वस कोकेन मुझे पता है तुम्हें इसके बारे में पता नहीं था अगर यकीन नहो तो अपने उन थर्ड क्लास दोस्तों से जा कर पूछो मैंने तुमसे कितनी बार कहा, उन लोगों से दूर रहो, लेकिन नहीं सुना, देखा ना क्या हुआ, तो वो लेक्टोस पाउडर में किसे बदल गया शिनॉय अंकल ने तुम्हें बचाया, ऐसा लग रहा है क्या विक्रम, तुम्हारा दुष्मन, उसने अपने डायट को चीज किया और ड्रग्स की जगह पर वहां उसना लेक्टोस पाउडर रख दिया उसने, आई डों बलीब दिस, डोंट यू बलीब मी, मगर वो विक्रम, विक्रम, बच्चाया बच्चाया, यू श्कुर्ड़ अगेन अगर तु जिल चला गया तो मैं किस के साथ कंपीट करूँ अ? वैसे, यह मत समझना कि हमारी दुष्मनी खतम होगी ओके? वेट अ मिनट यह ओरिजिनल यह ले जाकर अपने दोस्तों को दे दे ना कि अना धे ऋे वा ले, वे बाली बील्त है वे, बाली बील्डिन अर है, बाली बील्डिन नहीं दो अर्वाब कि बाली पना तर्वाब अरलिक्स बॉय बेचारा रासकला अग्रेट कॉम्पलिम्ट ए अग्रेत एनिम्य एस वेश्ट रेट एनिम्य यस यस मैंदेश हमने कभी एक दूसरे का हाल चाल नहीं पुचल आपको कभी साथ में घूमे नहीं नहीं कभी एक टीम में खेले नहीं, ना कभी एक दूसरे के बारे में फिक्र की. Always opposite. और अब मैं उसे जान गिया हूँ. और वो मुझे. एक दूसरे को जानते हो, पर एगो की वजह से, तुम दोनों की दोस्ती नहीं हो पाती. इसकी वजह तुम ही तो हो. हम, you are the common factor between us. हमारी दूरी की वजह, बस तुम ही तो हो. तुमने कभी एक बार भी जानने की कोशिश नहीं की, कि वो मेरे बारे में क्या सोचता है? कभी तुमने जानने की कोशिश की, कि मैं तुम्हारे बारे में क्या सुचता हूँ? पच्पन से तो तुम मेरे साथ हो, तो और क्या नया जानना है? ठीक है, तो अकेले यहाँ बैठ कर, ताजी हवा के मजे लेती लो, मैं चलता हूँ. जाओ. चल भग, बाग्ड़ हो कहीं की. भूँ! आखोने देखा जो सपना, सपने पूले के तुम, आज इस मधुर मिलन का, रुत लेके आए तुम, मैं दा कुछ भी नहीं, रस्ता दिखाए मुझे तुम, सारे जमने की खुशे, दामन दिलाए मेरे तुम, आखोने देखा जो सपना, सपने तुम, पुरा करूंगा मर के भी सपना, कहता है ये मेरा दिल, मेरा हरवान है तुम से तुम ही हो मेरी मंज़, तेरे दिला कुछ भी नहीं, ना जीवन नहीं खुशे, मन में जगी है तेरे प्रीत की लगन सजन, हाँ ये प्रीत की लगन सची तु यही है, खाते पीते सोते जिगते पल पल हर पल शों समेरे रहते हो पास मेरे तुम, आखों में देखा जो सपना, सपने पूरे के तुम, जी चाहे बस साथ तुम्हारे उर जाओं आकाशों में, जनम जनम सेखी सपना रहों तुम्हारे माहों में, रासते तुम से है, मंजिले तुम से है, मन में जगी है तेरे प्रीत की लगन सजन, हाँ ये प्रीत की लगन सची तु यही है, खाते पीते सुटे जिगते पल पल हर पल शों समेरे रहते हो पास मेरे तुम, आँखों में देखा जो सपना सपने पूरे की लगन आज इस मधुर में लंका रुत लेके आए तुम, मैं था कुछ भी नहीं, रस्ता दिखाए मुझे तुम, सारे जमाने की खुशी दावन मिलाए मेरे तुम, कुछ आए तुम, कितनी देर हो यह तुम, अब यह ज़िए टाइम पास्सवाज तरहे हैं, हेलमेट क्यों नहीं पहना है? वाइ मैं हेलमेट क्यों नहीं पहना है? बाई मैं शादी में जा रहा हूँ, तेरे बॉल की तुम चब हेलमेट पहना, तुम हेलमेट नहीं पहना है? क्या है? आपको पैचाना? नहीं पैचाना? सिर्फ यूरिफॉर्म में होंगे तभी पैचानाएगा क्या? हेलमेट के बगर गाड़ी चलाएगा सौरी सर्, कहलती हो गएगा जाए शादी में जाना पड़ी हा हॉस्पिटल हेलमेट पैना जरूरी है चल पैन हेलमेट पैन बोला ना चल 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 निगाल क्या हुआ? क्या हुआ? क्या हुआ? इंटर्व्यू के बिना लिस्ट पब्लिश कैसे हो सती है? इंटर्व्यू तो कपका हो गया बस तुझे पदा नहीं चला इसमें जरूर किसी की चाल है शॉर्ट लिस्ट में मेरा नाम था मैंने अच्छे मांक्स भी स्कोर की है तो फिर मेरा इंटर्व्यू क्यो नहीं हुआ तो तुझे इस बाद का जवाब चाहिए सुनिया सुनिये आपका इंटर्व्यू से रिलेटेड मेमो आपके रइस्टेट पोस्ट आफिस में डिलीवर हो चुका है आप वहां पर जाकर आगे की डिटेल्स पूछ लेजिए कंप्लेंड करना अच्छी बात है पर बिना सच्चाई जाने किसी पर चिलाना घलत बात है और हां यहां आने से पहले आपको नजदेकी पोस्ट आफिस में जाकर पता करना चाहिए चल क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ प्यसी आफिस से जो इंटर्व्यू मेमो आया था वो कहा है वह तो तुम्हारी माक को ते ते थे था तुम्हे मिला दिया मेरी एपस jap conse Сегодня अगर उने दिया होता तो तो समझ में आता पर मैं तो यही पर था न उसमें लिखा हुआ था और डिलेफ्रिक अड्रेस आपके घर का ही यहा वो पोस्ट मैंने उन्हें ही दिया है मुझे पूरा यकिन है आप चाहें तुमसे पूछ के देख लीजी है चुद है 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 अब तक कहां था तुम आदी मैं कुछ पूछ रही हूं पी एसी का मेमो आपने रिसीव किया थो तो जब मुसीबत ने पास कया तो शिनोई सर से मैंने रिक्वेस्ट की थी तो उन्होंने आपने वो पोस्ट रिसीव किया या नहीं किया तुम उससे क्यों चुपाया नहीं बिदा वो मैं तुम्हे बचाना चाहती थी इसलिए शिनोई सर्थे सुग्या कुछ केने की सुरह नहीं लेके बेटा में तुम्हेने बसकाना पुमन कहें बसकाना तुम उस्ट neces हुआपड़ा क्यावपड़ा युम्हेन स्वस्ट फuldुम। इसलिए क्याव़ा क्याववाया तुम्हेन खवाया लुजा भूम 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 फूमझ मा, अगर तुमने पिताजी को समझने की कोशिश की होते, तो आज वो हमारे में इच जिन्धा होते. यो और जया । ए मनें आज दुमने होते होते. यो ग्ली वे प्टय ज की हमारे में धो एक हमारे में दो हमारे में होते होते हो है. आप में तेट हाँ आप जयाँ आप में आप पर खार में ले जाँ सकत बेंगी आप आप में आप में आप आप जया आप कि यजए ठंप इसे घप रही हो ठोह जो हुआए भूअ है। कर दो कि जुड़ा Πे जुड़ा कि जुड़ा कि जुड़ा माँ, देखो बयाए कर दो कि दो ओखते होnim Wiki कर देटारं देटार्व वर भी एक्या है यह आर अरे को आर विए क्या आरे को आर विए क्या मैं हुना? आदी, तुमने आने की खबर नहीं की मुझे? आव बैठू सेलेक्शन नहीं हुआ तो इसमें घर छोड़ कर जाने की जरूत क्या थी? एक काम जाता है तो और लाखों आ जाते हैं और अगर तुम्हें आइसा ही बनना है तो फिर वापस अपलाई करो अगर तुम्हें सेलक्ट नहीं होते तो कॉंस्टेबल बन जाओ बाद में प्रोमोशन लेके आगे बढ़ सकते हो ना? कम से कम पुलिस बनने का सपना तो पूरा हो जाएगा ऐसे घर छोड़के नहीं जाना पड़ेगा चौनो शुक्र तुम वापस आगए अब जब तक तुम्हें कोई काम नहीं मिल जाता है तुम मेरी हेल्प करोगे पाकट मैनी का जुगार तो हो जाएगा ना? तुम्हारा डिसपांटमेंट दूर करने के लिए मैं तुम्हें अच्छी दवाई दूँगा क्या इस होमियोपैथी से सब कुछ ठीक हो जाता है? इतने साल मेरे साथ काम करने के बाद भी तुम कुछ नहीं समझे होमियोपैथी से 100% क्योर होता है फिर आप हमारे इस गवर्मेंट को ठीक कर दीजिए हाँ कर दूँगा पर उन्हें पांच साल तक कंटिनिस दवाई लेनी पड़ेगी तुम्हारे मजा करने की आदात नहीं गई हाँ दीपिका का है अच्छा मतलब तु मुझसे मिलने नहीं आयो तुम बुलाता हूँ आदे लाइफ में प्रॉब्लम साती रहती है उन्हें गोलियों का डोज समझ के निगलते रहना चाहिए हां बस यही जिन्दगी है आय तुम्हें मेरा लास्ट एमेल तो मिला होगा ना मिला इसलिए मैं जल्दी चला आया आने में बहुत देर हो गई क्या आया इसलिए अल्दी बेस्ट खुश्या कल ही विक्रम चार्ज ले रहा है ना हां गुड़नाइट सभी दर्शकों का अलूवा विशन में स्वागत है हमारे सर्कल इंस्पेक्टर शिनौई जी के रिटायमेंट के बाद उनके बेटे विक्रमें सब इंस्पेक्टर पुलिस में जॉइन कर रहे हैं पुलिस डेपार्टमेंट के लिए बहुत ही अच्छी बात है उन्हें ये कासा लग रहा है उनसे ही पूछते हैं वेल ये मेरी लाइफ का एक बहुत ही इंपोर्टन डे है एंड अ अब आप कुछ कहना चाहेंगे मेरे लिए भी आज का दिन बहुत आहम है मैं अपने डिपार्टमेंट के उन सभी ओफिसर्स को तहे दिल से शुक्रिया आदा करना चाहता हूं क्योंकि उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया और मैं अपने बेटे विक्रम शेनाय को ऐसा ही बनने की खोशी में मुबारक बात दो थैंक यू सर थैंक यू सो मुँच आप ही का इंतजर कर रहा गूद्मोर्णिंग सर क्याए अप सब बढधिया ना सब बढ़ एंक यू सब बात करनों सर्स्टाइशन थैंक यू आपके सारे लोगों से पहचान करवा रहा हूं हाईए सर्शार चाहे चाहे नमस्को कंग्रैक्स थैंक्यू कंग्रसिलेशन शंबूजी, चाय ले आएए ओके, यू कैरियो, बाइ खुशी हुई तुम्हें देखकर बहुत देनों से तुम्हारा सल्यूट मिस्स कर रहा था मैं अब तो सल्यूट बंद है यसलिए तो आया हूँ शंबूजी, इन्हें चाय पिलाई वापस आगे, अब आगे से डिसिप्लीन फॉलो करना हूँ जी सर, अच्छा शंबू, सर उस्रों को भी चाय पिलाओ जी सर, मेरे बेटे कभी खाया लगी वोडी आपको पुरी तरा कॉपरेट करें हाँ ठीक, ओके सर अब बाई, श्यू सर बाई, श्यू सर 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 कलो, प्लेजंट सर्प्राइज, आए हाँ, कॉंग्राइट्स, थैंक यू सर, आए ना सर, प्लीज यहाँ पास में एक फंक्शन के लिए था, और पता चला की यहाँ सेलेब्रेशन चल रहा है, इसलिए सोचा की बाप बेटे को बेश कर दो थैंक यू सो मच, सर अंदर चलिए क्या आपके पिता जी, वो भी एक मेने में रिटायर हो रहे है, रबर बोर्ड में है अब अब क्या है बाहर वेट करो, मैं अभी सर से बात कर रहा हूँ ठीक है तो फिर मैं चलता हूँ ओके सर आपके आने के लिए शुक्रिया सर्थ थैंक यू सो मच अधी लोकेश बात बीजी था गया एक फोन तो करता, जॉइन हो गया जॉइन हो गया, आज सुभही कॉंग्राट्स जूड सर रभी सर यह रभी सर है यह रभी सर है ओ पुलीस असोसियेशन के आपके बारे में सुना है अधी बड़े काभिल ओफिसर है हर स्टेट में मुझे काइट करके इन्होंने काफी मदद की है मेरी ओ अधी अधी यह शिनोय वही शिनोय है क्या अच्छा तो तुमने अब तक पताया नहीं क्या नहीं ठीक है चलो अभी चल के बताते नो नो इस ओके चलो भी यह लोकेशन रिटायर्मेंट के बाद तो तुम्हाले सर बाद में बात करता हूं सर आप इसे जानते हैं? हाँ अच्छी तरह कौन है यह? अधित्य सन अफ लेट कुंदन कुमार अधित्य सहिका त्रिवंद्रम से तिली जाने वाली ट्रेन में पहली बार इस अधित्य सन अफ लेट कुंजन से मेरी मुला काम अधित्य सबस्वर्ण सबस्वर्ण सबस्थ अधित्य साउ सबस्वर्ण भी उसे मिलते ही मैं समझ गया कि वो परेशान है, अपनी जिन्दगी से मायूस्त फिर मिलता है, हुँ मेरा एड्रेस और फोन नमबर इसमे है, जरूद पढ़ने पर मुझे फोन कर दो अब भाई सब, गड़ी रुखो, उसे उस हाल में छोड़ने का मेरा मन नहीं किया, फिर मैं उसे अपने साथ जबर्दसी ले गए मैं क्लास में जाता और अधित्या यहावा गोंता बिड़ता रहता मुझ पर बोज़ ना बने इसलिए, उसे जो काम मिला वो करता गया कभी किसी काम के लिए शर्माया ना क्योंके मेरे पिता जी भी एक सिविल सर्वेंट है, तो जाहिर है कि मैं भी उनकी तरह बनना चाहूंगा और क्योंके आधी रास्ता भटक चुका था, इसलिए मैं उसे रास्ता दिखाने की कोशिश में लग गया और फाइनली एक दिन मेरी कोशिश काम्याब हो गई, वो मेरी बात मानने लग गया मुझे उसमें कुछ खास बात नजर आई जो औरों से अलग थी, इसलिए मैंने उसे अपने ही इंस्टिट्यूट में एक इवनिंग क्लासेस लगवादी, वो उस बात से बहुत खुश था इवनिंग क्लासेस के साथ-साथ, वो एक पार्ट ताइम जॉब करने भी लगा वहां मैं अपने फ्लैट में आराम से पढ़ाई कर रहा था और अधित्य भी पढ़ाई कर रहा है, इस बात की मुझे बिल्कुल भी ख़पन नहीं थी हम लाधित्र के बिल्कुल जसी पत्रणे बिल्स्दित फिर्भाई वहां मैं असाथんだ आर वी रहाँ सिविल सर्विस के रिजल्ट वाले दिन सिलेक्शन लिस्ट में मेरा नाम देखने के लिए आदी मुझ से भी जादा बेचैन लग रहा था पर खुद का राम देखने के लिए उसमें पेचैनी बिल्कुल भी नहीं था शायद वो जानता था उसका नाम नहीं होगा इधर हो क्या हुआ है येस अधित्य ये देख तेरा नाम अधित्या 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 कॉंग्राइट्स ढूड्स तुने कर दिखाया अधि हुई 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 कर दो हुई मेहनत करने बालों की किसमत भी साथ देती हैं छोटे मौके हाथ से इसलिए निकल जाते हैं क्योंकि पड़े मौके आपका इंतजार कर रहे होते हैं जिंदेगी में उतार चड़ाओ तो आते जाते रहते हैं हमें उनसे डरना नहीं है बलकि हमेशा उनका सामना करना है हमारी नजरें हमेशा लक्षिकी और होनी चाहिए तब जीत खुद अपनी और खींची चली आती है अपनी ट्रेनिंग के आखरी स्टेज के तोरान मुझे फील ट्रेनिंग के सिलसिले में अपनी टीम के साथ केर लगे जा गया उन्हीं यादों के बीच जिनने में भुलाना चाह रहा था और वापस डेली लोटने से पहले हैंके हमें अपने गाउं गिया और वहाँ जी भरके सभी को देखा सबसे मिलने का तुब बहुत मन था और मेरा लक्षी अतुगा था इसलिए मैं उन्हें अपना चेहरा दिखाने में पुरे शर्म महसूस कर रह था इस पूरी याद्रा में जो मेरा हम सफर मना जिसने मेरा हाथ खान कर मुझे मौत की मुझे बाहर निकाला वो है मेरा तोस्त लोकेश इसने मेरे अंदराहत में विश्वास जगा कर मुझे लड़ना सिखाया ट्रह्म कर दोड़ना सिख़ ग्साद मेरा दिखाया तर्द सबकार भान कर दो भान करुए कर दो कि अज़ेखने विश्वास बबाहे हम दो कार दो कार ग्टीर भान शोन या यविश्वास अधिर निकाला हम आदृत्य प्राइद्य यविश्यों इस नहीं अबत्रबस्यर सार यह हमारी सेवियर ओफिसर आपको रिटार्मेंट से पेने सेलूट करने के मौकाम इला है तो एक आखरी कलग सलूट करी दो सहला है लोकेश विक्रम को मत बताना आज उसका दिन है वैसे भी तुम्हारी स्वीट रिवेंज अंदर पूरी हो गई ठीक है तो फिर मिलते है निकलता हूं थैंक्स चलता हूं सर् अदी यूर्म्हारी है थैंक्स शिला निकलता हुं रष्टावारी हुआ आ आए हुआए यूहा हुआ है जता हुआ हुआना तोनों एक ही रेस में दोड़ते आए है, तेरे बगेर में नहीं, और मेरे बगेर तू नहीं, तेरे रहो में एक पुलिस ओफिसर का खुन है, हुन तो मुझ में भी है, मेरी मा का, आदी, जा रहे हो तो, इसे भी अपने साथ ले जाए, इसने हमेशा से तुम्हे ही चाहिए, quitको kो recognize जा ही जाए, जा इसे छो गड़ेदां zeggen हुनो साने है, झाल पुफिसर का एंवाल इस wyp这个 का ही बाए है, तेर in दिदी, तेरा दुम्हें आए, कॉम्पिटिशन अभी खत्म हुआ है तुम तक पहुंचने में देड़ तो लगेगी वगर